हमेशा से बोलती आ रही हूँ मैं, इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में एक ऐसा एक्टर है जिसके पास महान शक्ति है फिल्म सिलेक्शन की। ajay devgn, इनके दिमाग में नेचुरल फिल्टर दिया है भगवान ने, बंदा ढूंढ के निकाल लेता है कौन सी फिल्म रीमेक करनी है जो बॉक्स ऑफिस फाड़ देगी। लेकिन रीमेक रीमेक खेलने के चक्कर में ओरिजिनल के साथ ऐसा कांड कर दिया इन्होंने कि फिल्म का पहले दिन ही बॉक्स ऑफिस पे पैकअप हो गया। ज्यादा मजाक उड़ाते हो ना तुम लोग अक्षय कुमार की फिल्मों के ओपनिंग डे कलेक्शन का, तो गुरु इस बार ajay devgn ने उनका भी रिकॉर्ड तोड़ दिया है। सरफिरा में लाख बुराइयां हो सकती हैं, लेकिन अक्षय कुमार की एक्टिंग में एक भी गलती नहीं मिलेगी और जिसने फिल्म देखी उसको पैसा बर्बाद वाली फीलिंग कभी नहीं होगी। बट ajay devgn ने जो पाप किया है उसकी सजा ऑलरेडी बॉक्स ऑफिस पे मिल रही है, लेकिन ज्यादा लोगों को सावधान करना, सतर्क करना, ये हम सबकी जिम्मेदारी है। Auron Mein Kahan Dum Tha, लिटरली ये फिल्म अपने टाइटल में ही आपको वार्निंग दे रही है, किसी में दम नहीं है इसको एंडिंग तक देखने का। सच बता रही हूँ, फिल्म खत्म होने के बाद बड़े आराम से अपने चारों तरफ बैठे हुए लोगों को देखा था मैंने, तो कुछ के बाल सफेद हो चुके थे, थोड़े थोड़े मेरे भी। नीरज पांडे ऐसे डायरेक्टर हैं जो मशहूर हैं अपनी फिल्मों में ट्विस्ट एंड टर्न्स डाल के सबको चौंकाने के लिए, ऐसा सिनेमा जो एंडिंग के बाद दिमाग में शुरू हो जाए। और एक बार फिर से इनकी नई फिल्म खत्म होने के बाद नासा को रिसर्च शुरू करना पड़ेगा, इतनी खराब फिल्म इतने टैलेंटेड एक्टर्स के साथ आखिर बन कैसे गई। लिटरली नीरज सर ने साबित कर दिया, टाइम किसी के लिए रुके ना रुके, इनके लिए रुकता है। 2024 में आप थिएटर के अंदर गए लेकिन निकलते वक्त 1980 आ गया। 40 साल पहले ही बनती थी ऐसी फिल्में जिसमें 3 मिनट की कहानी को 3 घंटे तक खींच दिया करते थे, 10-15 गाने सुना के और डायलॉग्स में पब्लिक को फंसा के। भाई ये वो जोड़ी है जिसने दृश्यम जैसा मास्टरपीस दिया था हम लोगों को। ऑलमोस्ट 30 साल से एक दूसरे के साथ ऑन स्क्रीन काम कर रहे हैं दोनों, तब जाके ऐसा सिनेमा बनाया है इन लोगों ने कि आप खुद अपनी आंखें फोड़ लोगे या फिर हॉस्पिटल में जाके डोनेट ही करना पड़ेगा। इरेज बटन तो होता नहीं है दिमाग में। अगर मैं आपसे ये बोलूं कि जुबां केसरी वाले एड में ajay devgn की 2.5 मिनट की एक्टिंग इस 2.5 घंटे की फिल्म से 100 गुना बेहतर है, यकीन करोगे? करना पड़ेगा। और क्रू में tabu मैम का डायलॉग बोलने का तरीका जो थोड़ा कैजुअल हो गया था, वो इस फिल्म के सामने काफी नेचुरल और रियल फील करेगा। वैसे कहानी बाहर से काफी जबरदस्त लग रही थी। जेल के अंदर एक खतरनाक क्रिमिनल जिसपे इल्जाम है दो लोगों को कत्लेआम करने का, उसको 25 साल बाद आजादी मिल रही है। लेकिन ट्विस्ट ये है कि ये बंदा खुद नहीं चाहता कि इसको जेल से निकाला जाए, उल्टा सजा बढ़ाने की मांग कर रहा है। रीजन वही है जिसके लिए दोनों मर्डर्स किए गए थे। सुनसान गली के बीचों बीच रात के अंधेरे में एक परछाई से बाहर निकलता है एक लड़का जिसके दोनों हाथों में एक एक लाश है, वो लोहे के हैंगर में टंगी हुई। एकदम सिंपल लग रहा है ना सब कुछ, लेकिन नीरज पांडे की कहानी और सिंपल ना जी ना, खुद इस औरत के पति को भरोसा नहीं है, माने क्लाइमेक्स में बॉम्ब जरूर फूटेगा। कृष्ण और राधा दोनों की जोड़ी के सामने पूरी दुनिया अपना सर झुकाती है, तो फिर ऐसा क्यों बोला जाता है कि कृष्ण ने राधा को छोड़ दिया, दोनों कभी मिल नहीं पाए? बस आप समझ लो, उसका जवाब देने की कोशिश में ajay devgn एंड टीम एक क्राइम थ्रिलर रोमांस सस्पेंस वाली कहानी को मॉडर्न जमाने में लेकर आते हैं। वैसे शुरुआत में मैंने आपसे बोला था ये फिल्म ओरिजिनल है, बट एक्चुअली में काफी सारी चीजें अलग-अलग इंडियन कोरियन मूवी से उठा के साथ में खिचड़ी बनाई गई है।
पास्ट लाइफ्स करके फिल्म आई थी अभी, जिसको ऑस्कर तक लेकर गए थे, उसका लव ट्रायंगल उठाया और रक्षित शेट्टी की film side A side B से जेल वाला एंगल मिला दिया। बस बॉलीवुड का पैकेट नया, माल पुराना वाला फॉर्मूला बिकने को तैयार हो गया, लेकिन बेचने से पहले एक्सपायरी डेट तो चेक कर लेते बॉस। फिल्म निहायती लंबी है, सिर्फ कहने को ढाई घंटे हैं, धोखा मत खाना, जबकि 25 घंटे जैसा फील करोगे, अच्छी खासी नींद लेकर सुबह उठकर जाग के आओगे। कहानी को क्लाइमेक्स तक पहुंचाने में जो इतना समय लिया जाता है, उसका फाइनल ट्विस्ट एकदम बच्चों जैसा है। भाई हजार फिल्मों में ऑलरेडी देख चुके होंगे, जीरो सरप्राइज। बस एक अच्छी चीज जो है वो है फिल्म का म्यूजिक। गाने अलग टाइप के हैं, एकदम फ्रेश वाले, बनाए भी उन्होंने हैं जिनको ऑस्कर ने खुद सिलेक्ट किया था ट्रॉफी के लिए। भाई मनोज सर, जिन्होंने आदि पुरुष के डायलॉग्स का बंटाधार किया था, उन्होंने कमबैक किया है इस फिल्म के दमदार गाने लिखकर, मजा आ गया। लेकिन सबसे बड़ा स्कैम है ajay devgn और tabu का इस फिल्म में मौजूद होना। दोनों ऐसा लग रहा था आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई से बनाए नकली एक्टर्स हैं। ajay devgn का स्क्रीन प्रेजेंस भाई ऐसा लग रहा था कोई भोजपुरी एक्टर डेब्यू कर रहा है बॉलीवुड में, और tabu सच में किसी पुतले जैसी रिमोट कंट्रोल एक्टिंग। व्हाट्सएप से उठा के शेरो शायरी को डायलॉग्स में बदल दिया। एक्शन ऐसा जिसके सामने ये सीन आपको मास्टरपीस लगेगा, इमोशंस धूप में उड़ गए। आगे खुद समझदार हो तुम, फैमिली फिल्म के चक्कर में धोखा मत खा जाना, वरना घर वापस आके पूरी फैमिली आपको घर से बाहर निकाल देगी। फिल्म को मेरी तरफ से सिर्फ एक स्टार, वो भी म्यूजिक के लिए, जो इस पिक्चर में वेस्ट हो गया है। नेगेटिव्स में पहला तो फालतू एक्टिंग, दूसरा एक हजार परसेंट प्रिडिक्टेबल क्लाइमैक्स, तीसरा कचुए से भी धीमा स्क्रीन प्ले और चौथा रील्स वाले डायलॉग्स। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.